एक छोटे से गांव में दो बड़े दोस्त रहते थे, राजू और सुरेश। राजू और सुरेश की दोस्ती बचपन से ही थी और वे हमेशा एक दूसरे के साथ खेलते और समय बिताते थे। राजू बड़ी दिन रात पढ़ाई करता था और उसका सपना था कि वह एक दिन अच्छा डॉक्टर बनेगा। सुरेश वाणिज्य में था और वह भी बड़ा होकर एक अच्छा व्यापारी बनना चाहता था। एक दिन जब वे गांव के किसानों के साथ काम कर रहे थे, वे देखते हैं कि कुछ किसान अपने खेत में फंस गए हैं क्योंकि उनकी बैलगाड़ियों का पहिया टूट गया था। वे असहाय थे और किसी को भी खेत के काम में मदद नहीं कर रहे थे। इसके बाद राजू और सुरेश गांव में कई अन्य कार्यों में भी मदद करने लगे, चाहे वो वृद्धों की सेवा हो या गरीबों की मदद। उन्होंने यह सीखा कि सच्ची मित्रता और मदद किसी के काम आ सकती है और जीवन को सुंदर बना सकती है। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें दूसरों की मदद करना और उनके साथ सच्ची मित्रता बनाए रखना चाहिए, क्योंकि सहायता करने से हमारा खुद का जीवन भी खुशियों से भर जाता है।